हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने iq9se android mobile phone में आप जो है color correction setting को आपने use कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह color correction setting कैसे काम करती है आज की इस वीडियो में आपको डीटेल में जनकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीड iPhone में setting page open करना है ठीक है setting page को open कर लीजिए setting page में आपको नीचे आना है यह आपको यह option मिल जाएगा shortcut and accessibility इसे select करना है इसके अगले page में आपको नीचे option मिलेगा accessibility इसे select करना है इसके अगले page में आपको यह option मिलेगा color correction इसे select करना है यह आपका page open होगा color correction का इसमें आपको न यहां पर आपको ने इस बटन को आउन करने से पहले मा आपको एक बात बता जाता हूं देखिए आप उपर की साइड में कलर देख रहे ना इन कलर को आप ध्यान से देखिए इनका कलर अभी नॉर्मल है जब मैं सेटिंग को आउन करूंगा तो इनका कलर जो फेड हो जाएग मतलब फीक हो जाते है यहां तक कि आपके मुवाइल फोन का जो वाल पेपर है उसका कलर भी फेड हो जाएगा और जो आपके मुवाइल फोन की जो एप आइकन है इनका कलर भी फेड हो जाता है मतलब फीका हो जाता है ठीक है तो यह कलर करेक्शन सेटिंग जो नहां ऐसे का उपन करना है स्टार्टिंग से ठीक है सेटिंग पेज को फिर से उपन कीजिए सेटिंग पेज में सबसे ओपर यह option मिलेगा search icon इससे select करना है और यहां पर आपको search bar में setting का name आपको टाइप करना है color correction ठीक है इस तरीके से तो आपको नीचे की